स्टार प्लस पर टेलिकास्ट होने वाले सीडियल पांडा स्टोर में इन दनों एक शोकिंग सा ट्विस्ट देखने के लिए मिला जब हुई श्रिवा की मौत सबको लग रहा था कि श्रिवा अब इस दुनिया में नहीं रहा श्रिवा के घरबाले काफी परेशान थे उर्मना रहे थे उसकी मौत का मातम लेकिन ऐसी में श्रिवा अंजी से जिन्दा देखा गया और यहां अब श्रिवा के इन जिन्दा होने के साथ ही शो में खूब सारा ट्विस्ट आएगा यहां दोस्तो श्रिवा जो है बुरी तरह से घायल ऐसे में वो बाजार में घूमते हुए नजर आएगा अपना चहरा भी छिपाएगा और अब आखिरकार वो यह फैसला लेगा कि उसे अपने घर जाना ही होगा और शो में अब इंट्रोस्टिंग सा ट्विस्ट तो तब देखने के लिए मिलेगा जब शिवा अपने घर ना जाकर जाएगा अपनी मामी के घर जाएगा यहां जब वो टेबल पर खाना देखेगा तो वो अपने आपको रोक ही नहीं पाएगा क्योंकि बहुत वक्त से उसने नहीं खाया है कुछ भी ढंका खाना और टेबल पर खाना रखे देख वो सारा खाना खाते हुए नजर आएगा अब भई वो जल्दबाजी में खाना खा रहा होगा और तभी जब उसे किसी के आने की आहट सुनाई देगी तो वो प्लेट में खाना रख वहीं टेबल के नीचे छपता हुआ नजर आएगा अब भई आएगी मामी वहाँ पर मामी जब देखेगी कि वहां से खाना है गायब तो मामी के उड़ेंगे होश जी हाँ मामी को लगेगा कि उनके घर में गुसाया है भूत जो दीरे दीरे कर उनका खाना भी खा रहा है और घर की चीजे भी हो रही है अस्विस अब नहीं जानता कोई भी ये सच कि शिवा है जिन्दा लेकिन देखना तो यहीं इंट्रोस्टिंग होगा कि क्या मामी के भूत के पीछे की सच्चाई रावी जान पाएगी क्या रावी को पता चल पाएगा कि उसका शिवा जिन्दा है शो का ये अपकमिंग ट्रैक काफी इंट्रोस्टिंग होगा क्योंकि शिवा अब मामी के मज़े लेते हुए भी नजराने वाला है तो बिल्कुल भी ना करें मिस और देखते रहे स्टार प्लस पर पांडिया स्टोर